दोस्तों आज का ये वीडियो देखकर आपको पता चल जाएगा कि bsnl का फोर जी बहुत ही जल्दी लॉन्च होने वाला है। आपके जैसे मैं भी दोस्तों बहुत दिन से बहुत ज़्यादा इंतज़ार कर रहा हूँ bsnl four G का। bsnl अभी पूरे पैन इंडिया पे पचास परसेंट प्लेसेस में भी अपना फोर जी लॉन्च नहीं कर पाया है। अगर मैं bsnl four G की अवेलेबिलिटी की बात करूँ तो इंडिया में बीस से पच्चीस परसेंट प्लेसेस में bsnl का फोर जी स्पीड इंक्रीज है। कहीं कहीं थ्री जी स्पीड इंक्रीज किया जा रहा है, कहीं कहीं अनऑफिशियली फोर जी लॉन्च तो किया जा रहा है, लेकिन ये इतना धीरे धीरे हो रहा है दोस्तों और इतना कम जगह के अंदर हो रहा है कि लोगों को लग रहा है कि bsnl का फोर जी जो है शायद नहीं आएगा, bsnl का फोर जी कभी भी शायद लॉन्च नहीं होगा। लेकिन ऐसा नहीं है दोस्तों। आज के इस वीडियो को देखने के बाद आज के इस वीडियो में मैं आपको bsnl रिलेटेड दो अपडेट देने वाला हूँ। ये दो अपडेट जानने के बाद दोस्तों आपको लगेगा, आपको मालूम हो जाएगा दोस्तों कि bsnl का जो फोर जी है वो बहुत ही जल्दी लॉन्च होने वाला है। तो आज के छोटे वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए और अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके मेरे साथ जुड़े रहिए, क्योंकि हर इवनिंग के आठ बजे मैं आप सभी के लिए टेलीकॉम रिलेटेड अपडेट न्यूज़ लेकर आ जाता हूँ। तो दोस्तों पहला जो अपडेट है मैं आपको बताना चाहता हूँ कि bsnl अपने four G new numbers allocate कर रहा है। दोस्तों ये जो काम है ये पंजाब के अंदर स्टार्ट हो चुका है। मोबाइल में जो दस डिजिट का नंबर होता है उसमें से पहला का जो पाँच डिजिट होता है ये टेलीकॉम कंपनीज का जो स्पेक्ट्रम्स लाइसेंस होता है उसके बेसिस से एलोकेट किया जाता है और ये telecom regulatory authority of India की तरफ से इसको एलोकेट किया जाता है। और बाकी के जो पाँच डिजिट होता है ये पाँच डिजिट दोस्तों सब्सक्राइबर के हिसाब से और सर्कल के हिसाब से एलोकेट किया जाता है। तो ये जो फोर जी न्यू नंबर्स के लिए जो नंबर एलोकेट किया जा रहा है न्यू नंबर्स, ये काम जो है ये पंजाब के अंदर स्टार्ट हो चुका है। bsnl जो है ये गवर्नमेंट कंपनी है, इसीलिए दोस्तों सरकार के हिसाब से और ट्राई के हिसाब से इसको चलना पड़ता है। ट्राई के हिसाब से तो सबको ही चलना पड़ता है, लेकिन bsnl को थोड़ा ज़्यादा ही चलना पड़ता है, गवर्नमेंट की हर एक बात उनको मानना पड़ता है। इसीलिए दोस्तों ये काम थोड़ा धीरे धीरे हो रहा है। लेकिन दोस्तों ये पूरे पैन इंडिया में हर एक सर्कल के अंदर आपको ये देखने को मिल जाएगा कि फोर जी के लिए bsnl अपने न्यू नंबर्स को एलोकेट करेगा। ठीक है, अगर फोर जी के लिए न्यू नंबर्स एलोकेट किया जा रहा है तो बहुत जल्दी फोर जी भी लॉन्च होने वाला है, इसमें कोई डाउट नहीं है। तो ये था पहला अपडेट। दूसरा जो अपडेट है दोस्तों कि bsnl बहुत जल्दी अपने थ्री जी टावर्स को एक लाख थ्री जी टावर्स को फोर जी टावर्स में कन्वर्ट करने वाला है। टी सी एस को दोस्तों इसका अप्रूवल मिल गया है दोस्तों। ठीक है, टी सी एस और I T I जो कंपनी है, I T I company specially equipments यहाँ पे सप्लाई करेगा और टी सी एस जो है यहाँ पे सिस्टम इंटीग्रेटर के हिसाब से काम करेगा। तो टी सी एस ये काम जो है बहुत जल्दी स्टार्ट करने वाला है। ठीक है, मार्च महीने के शायद लास्ट से ये काम स्टार्ट होगा और तीन चार महीने के अंदर, मतलब ऑलमोस्ट अगर पूरे पैन इंडिया की बात करूँ तो छः महीने के अंदर ये थ्री जी एक लाख टावर्स को फोर जी में कन्वर्ट करने के जो काम है ये ख़त्म हो जाएगा। ठीक है, तो ये उधर तो दोस्तों bsnl के साथ मिलकर टी सी एस अपना खुद का यहाँ पे आ, मतलब फोर जी न्यू टावर्स तो इंस्टॉल करेगा ही करेगा और दूसरी तरफ यहाँ पे थ्री जी टावर्स को भी फोर जी में कन्वर्ट करने की काम चल रहा है, ठीक है। तो ये सब काम जो है ये रिपोर्ट के हिसाब से तो लग रहा है कि छः महीने के अंदर हो जाएगा, लेकिन कब तक होगा ये देखने वाली बात है, ठीक है। लेकिन टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री में दोस्तों bsnl कुछ ना कुछ करने वाला है, ठीक है। जैसे ही फाइव जी जो है दूसरे कंपनी तो फाइव जी लॉन्च कर रहा है, लेकिन पूरे पैन इंडिया पे जब फाइव जी लॉन्च हो जाएगा तो यहाँ पे रिचार्ज प्लान जो है ये भी इंक्रीज़ होने वाला है, ये तो सही बात है, ठीक है। तब जाके भी अगर B S N L two thousand twenty three के लास्ट तक अगर अपना फोर जी इंडिया का सेवेंटी एट्टी परसेंट प्लेसेस में भी लॉन्च कर दिया दोस्तों, तो bsnl को ही लोग पसंद करेगा, bsnl का सिम को ही यूज़ करेगा। कि एक तरफ तो bsnl सरकारी कंपनी होने के नाते इनका डेटा लीक होने का कोई संभावना नहीं है, बहुत ही सिक्योर होता है, और दूसरी तरफ इसका रिचार्ज प्लान भी कम होगा क्योंकि ये सरकारी कंपनी है, दूसरी तरफ ये फोर जी प्रोवाइड करेगा, ठीक है। तो बहुत सारे लोग bsnl के साथ जुड़ सकता है, लेकिन bsnl कितने अपने आप को सुधार पाएगा यही देखने वाली बात है। आपको इसके बारे में क्या लगता है नीचे कमेंट में ज़रूर बताइए, और अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, क्योंकि हर इवनिंग के आठ बजे मैं आप सभी के लिए टेलीकॉम रिलेटेड अपडेट न्यूज़ लेकर आ जाता हूँ। आज के इस वीडियो को पसंद आने पर लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। आज के लिए इतना ही, good bye and take care.